नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे आपकी पाठ्यपुस्तक संसाधन एवं विकास का पाठ नंबर छः, जिसका नाम है मानव संसाधन। बच्चों, अभी तक हमने जितने भी पाठ पढ़े उसमें हमने अनेक संसाधनों पर चर्चा की, परंतु आज हम सबसे महत्वपूर्ण संसाधन जिसको हम मानव कहते हैं, मतलब हम, आप और सब लोग, इनके बारे में चर्चा करेंगे। लोग ही एक राष्ट्र के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। प्रकृति की देन केवल उस समय महत्वपूर्ण होती है जब लोगों के लिए उपयोगी होती है। लोग अपनी आवश्यकताओं और योग्यताओं से उसे संसाधन में परिवर्तित कर देते हैं। बच्चों, जब हम किसी खनिज को निकालते हैं, जमीन से निकाला, वो अपने आप ही कोई वस्तु नहीं बन जाता। जैसे मान लीजिए जमीन से लोहा निकाला गया है, उससे अपने आप ही कोई फैक्ट्री नहीं बन जाएगी, अपने आप ही कोई सामान नहीं बनेगा। उसे शिक्षित, प्रशिक्षित और स्वस्थ लोग अपनी कुशलता के साथ, अपने कौशल के साथ उसको क्या करेंगे, एक संसाधन के रूप में विकसित करेंगे। तो यहां लिखा भी गया है, स्वस्थ, शिक्षित और अभिप्रेरित लोग अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप साधनों का विकास करते हैं। अन्य संसाधनों की भांति मानव संसाधन विश्व में समान रूप से वितरित नहीं है। मतलब यह हुआ कि विश्व के हर कोने में एक जैसे मानव नहीं मिलेंगे, एक जैसे संख्या में मानव नहीं मिलेंगे। जैसे हम बाकी संसाधनों की बात करें तो पूरे विश्व में एक जैसे संसाधन नहीं मिलते। कई कई जगहों पे हीरा मिलता है, कई जगहों पे नहीं मिलता है, कई जगह पे लोहा मिलता है, कई जगह पे नहीं मिलता है, कहीं किसी किस्म की लकड़ी मिलती है, कहीं दूसरी किस्म की लकड़ी मिलती है, कहीं एक किस्म की फसल होती है, कहीं दूसरी किस्म की फसल होती है। तो उसी तरह मानवों की जो संख्या है वो भी अलग-अलग जगह पे अलग-अलग है। वो क्यों है ये हम विस्तार पूर्वक जानेंगे। अपने शैक्षिक स्तर, आयु और लिंग में वे एक दूसरे से भिन्न होते हैं। कौन? मा, मानव संसाधन। उनकी संख्या और लक्षण भी बदलते रहते हैं। एक अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा की गई है कि भारत सरकार के अधीन एक मानव संसाधन मंत्रालय है। भारत सरकार में भी मानव संसाधन मंत्रालय होता है। 1985 में इस मंत्रालय का निर्माण लोगों के कौशल को बढ़ाने के लिए किया गया था। तो बच्चों, आपको ये जान के एक अब नई जानकारी आपको दी जा रही है कि आपका जो शिक्षा विभाग है ये भी पहले मानव संसाधन मंत्रालय के अंतर्गत आता था, परंतु अब इसे अलग शिक्षा मंत्रालय बना दिया गया है। परंतु इस मंत्रालय का मुख्य उद्देश्य क्या था? लोगों के कौशल में विकास करना, उन्हें स्किल्ड बनाना, ट्रेंड करना, ताकि वे अन्य चीजों को संसाधनों में बदल सकें। तो इससे ये पता चलता है कि लोग देश के लिए कितना महत्वपूर्ण संसाधन है।
बच्चों, जो हमने कहा कि मानव संसाधनों का वितरण भी पूरे विश्व में अलग-अलग है, तो यहाँ जानेंगे हम जनसंख्या का वितरण किस प्रकार है। भूपृष्ठ पर जिस प्रकार लोग फैले हैं उसे जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप कहते हैं। विश्व की जनसंख्या का 90% से अधिक भाग भूपृष्ठ के लगभग 30% भाग पर निवास करता है। यहाँ एक चित्र के माध्यम से इसको समझाया गया है कि अगर इसे हम पूरा विश्व मान लें तो ये एक ही जगह पे इतने लोग लगभग रहते हैं, बाकी जगहों पे अलग-अलग वितरण है। विश्व में जनसंख्या का वितरण अत्यंत असमान है। इसका मतलब यह है कि कुछ क्षेत्र तो बहुत घने बसे हैं, परंतु कुछ विरल बसे हैं। ये तो होता भी है, आपने भी देखा है कि आपके गाँव से भी लोग निकल के शहरों में बस रहे हैं। शहरों में बड़ी भीड़ होती है, बड़े ज़्यादा लोग रहते हैं और गाँव में कम है लोग। तो ऐसा क्यों है, क्यों है ऐसा, आप सोचिए। आगे हम पढ़ेंगे, जो आप सोच रहे हैं वो भी इसके साथ पूरा मेल खाएगा। दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया, यूरोप और उत्तरी पूर्वी उत्तर अमेरिका घने बसे हुए क्षेत्र हैं। अगर हम बात करें तो हमारा ये जो साउथ एशिया है, दक्षिण एशिया है, उसमें हमारा भारत भी आता है। तो जनसंख्या आपको पता है, चीन भी आता है। तो जनसंख्या आपको पता है कि सबसे अधिक जनसंख्या विश्व में चाइना और भारत में है। उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलों, उच्च पर्वतों और विषुवत वनों के क्षेत्रों में बहुत कम लोग रहते हैं। सीधी सी बात यहाँ पे यह समझ में आती है कि जिन क्षेत्रों में रहने की परिस्थितियाँ अच्छी हैं वहाँ पर लोग अधिक रहेंगे। आप पहाड़ों की बात करें तो पहाड़ों पर भी लोग कम रहते हैं और मैदानी इलाकों में अधिक रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर रहने की सुविधाएँ अच्छी हैं। विषुवत वृत्त के दक्षिण की अपेक्षा विषुवत वृत्त के ऊपर से बहुत अधिक लोग रहते हैं। विषुवत वृत्त के उत्तर में, मतलब जब हम नक्शा देखते हैं, ग्लोब देखते हैं या नक्शा देखते हैं, तो इस तरह अगर ये ग्लोब है, मैं यहाँ पे थोड़ा आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। इस तरह से अगर हमारा ग्लोब है तो ऊपर ये उत्तर दिशा होती है, नीचे हम दक्षिण दिशा इसको लेते हैं, उत्तर के सामने दक्षिण और इधर पूरब और यहाँ पश्चिम। तो बच्चों, विषुवत वृत्त के दक्षिण की अपेक्षा विषुवत वृत्त के उत्तर में, मतलब ऊपर की तरफ अधिक लोग रहते हैं। विश्व की कुल जनसंख्या के लगभग तीन चौथाई लोग दो महाद्वीपों एशिया और अफ्रीका में रहते हैं। सबसे ज्यादा लोग हमारे ये जितने सात महाद्वीप हैं उनमें एशिया और अफ्रीका में सबसे अधिक लोग रहते हैं। विश्व के 60% लोग केवल 10 देशों में रहते हैं। इन सभी देशों में 10 करोड़ से अधिक लोग रहते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये है एक चित्र के माध्यम से समझाया गया है। एक ये रूपरेखा मानचित्र बनाया गया है। इसमें आप देखिए, ये है चीन और इसकी लाइन सबसे लंबी है, मतलब इसमें सबसे अधिक जनसंख्या है, उससे कम भारत और उससे कम जो तीसरे नंबर पर है वो इन दोनों से बहुत ही कम है, यूएसए, अमेरिका, जिसे हम संयुक्त राष्ट्र अमेरिका कहते हैं, Indonesia, Brazil, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, रूस और जापान, ये वो देश हैं जिनमें बहुत अधिक जनसंख्या है। और इसके अलावा भी लगभग लगभग 200 के करीब देश होगा, परंतु बाकी में आप देख लीजिए फिर कितनी जनसंख्या है। तो ये घनी आबादी वाले देश हैं जिनके नाम हमने पढ़े। तो बच्चों, जनसंख्या का घनत्व, अब हम इसको जानेंगे कि जनसंख्या का घनत्व क्या होता है। एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या का घनत्व कहते हैं। एक इकाई में मतलब सामान्य रूप से यह प्रति वर्ग किलोमीटर में व्यक्त किया जाता है। मतलब एक किलोमीटर इधर, एक किलोमीटर इधर, एक किलोमीटर इधर, एक किलोमीटर इधर, इसको हम बोलते हैं एक वर्ग किलोमीटर। तो एक वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं उसे हम कहेंगे जनसंख्या घनत्व। अब इसको निकालने का फॉर्मूला है कि हम कुल जनसंख्या, कुल जनसंख्या को डिवाइड कर देते हैं क्षेत्रफल से, तो वो बन जाता है, क्षेत्रफल किलोमीटर में लेंगे ना, तो वो बन जाएगा कि इतने लोग प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। तो संपूर्ण विश्व का औसत जनसंख्या घनत्व इक्यावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था जब ये पुस्तक लिखी गई, अब तो ये बढ़ गया है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व दक्षिण मध्य एशिया में, इसके पश्चात क्रमशः पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया में है। मतलब सबसे अधिक जनसंख्या एशिया में है और एशिया में ही भारत है, एशिया में ही पाकिस्तान है, एशिया में ही चीन है। तो बच्चों, जनसंख्या कम या अधिक क्यों होती है, तो हम पढ़ेंगे जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। इसमें सबसे पहला कारक होता है स्थलाकृति। लोग पर्वतों पठारों की तुलना में मैदानी भागों में रहना ज्यादा पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि वहां खेती, विनिर्माण और सेवा क्रियाओं के लिए उपयुक्त वातावरण होता है। गंगा का मैदान विश्व के सबसे अधिक घने बसे हुए क्षेत्र हैं, जबकि एंडीज, आल्प्स और हिमालय जैसे पर्वत विरले बसे हुए हैं। सीधी सी बात है, जहां रहने की परिस्थितियां अच्छी होंगी, मतलब स्थलाकृति सही होगी, वहां लोग अधिक रहेंगे। जलवायु दूसरा कारक है जलवायु। जहां की जलवायु अच्छी होगी वहां लोग रहेंगे। जहां पे चरम जलवायु होती है वहां लोग कम रहते हैं। मतलब जहां पे बहुत ही अधिक गर्मी पड़ती है, जैसे सहारा मरुस्थल, वहां लोग कम रहते हैं। रूस के ध्रुवीय क्षेत्र, कनाडा, अंटार्कटिका में रहने से लोग बचते हैं क्योंकि वहां अति की ठंड होती है, बर्फ जमी रहती है। तो लोग कहां रहेंगे? जहां पे ना तो ज्यादा गर्मी पड़े ना तो ज्यादा ठंड पड़े। इसके अलावा मृदा, मृदा भी उपजाऊ होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पर लोग रहेंगे वो काम भी करेंगे, कुछ खाना भी है उन्होंने। तो भारत में गंगा और ब्रह्मपुत्र, चीन में हुआंग ही, चांग जियांग, मिस्र में नील नदी के उपजाऊ मैदान घने बसे हुए हैं। नदियों के किनारे ही लोग ज़्यादा क्यों बसते हैं? क्योंकि वहाँ की मृदा भी उपजाऊ होती है और वहाँ पर जल भी आसानी से उपलब्ध होता है। जल एक अगला कारक है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला। लोग उन जगहों पर रहने को प्राथमिकता देते हैं जहाँ अलवणीय जल आसानी से उपलब्ध होता है। जल तो समुद्र में भी बहुत होता है, परंतु वो लवणीय जल होता है। अलवणीय जल जो हमारे पीने के काम आता है, हमारी दैनिक दिनचर्या के काम आता है और सिंचाई के काम भी आता है। विश्व की नदी घाटियों में घने बसे क्षेत्र हैं, जबकि मरुस्थल विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं। इसके अलावा बच्चों, खनिज, ये भी एक महत्वपूर्ण कारक है जनसंख्या वितरण का। खनिज निक्षेपों वाले अधिक क्षेत्र अधिक बसे हुए हैं। दक्षिणी अफ्रीका की हीरे की खानें, मध्य पूर्व में तेल की खोज ने इन क्षेत्र के लो, में लोगों को रहने के लिए प्रेरित किया है। मध्य पूर्व में तेल की खोज, ये मरुस्थली इलाके थे जहाँ पे पहले लोग कम रहते थे, परंतु जब वहाँ पे तेल की खोज हो गई तो वो इलाके डेवलप हो गए, तो लोग तेजी से उन इलाकों की ओर बढ़ रहे हैं। तो बच्चों, ये कुछ कारक थे जो किसी स्थान की जनसंख्या को प्रभावित करते हैं। इसके साथ कुछ अन्य कारण हैं जिसे हम कहते हैं सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक कारक। आर्थिक कारक मतलब जहाँ रोजगार होगा वहीं पे लोग अधिक जाएँगे। भारत में मुंबई दो घने बसे क्षेत्र हैं, जापान में ओसाका और भारत में मुंबई। और हमारे आप आसपास के शहर भी ले लीजिए, वहाँ पर लोग क्यों जाते हैं? क्योंकि रोजगार है, गाँव में रोजगार के साधन कम है तो वहाँ से लोग पलायन कर जाते हैं। तो ये आर्थिक कारक है। सांस्कृतिक कारक, जहाँ पर धर्म और सांस्कृतिक महत्व वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर भी लोग अधिक बसते हैं। जैसे भारत में वाराणसी, यरूशलेम, वेटिकन सिटी, जहाँ पर उन धर्मों को मानने वाले लोग अधिक मात्रा में इकट्ठे होते हैं। तो ये भी एक कारक है। एक है सामाजिक कारक, अच्छे आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए भी लोग कुछ इलाकों में बसना पसंद करते हैं। जैसे अगर आप घर में बात करेंगे तो आपके माता-पिता भी चाहते हैं कि आपको अच्छी शिक्षा मिले, अच्छे स्वास्थ्य सुविधाएँ मिले, अच्छे रहने की सुविधाएँ मिले, तो वे उन इलाकों में ही रहना पसंद करते हैं। आपने देखा होगा आपके गांव में भी जो लोग पहले सड़कों से दूर रहते थे वे अब सड़कों के किनारे आ गए हैं, क्योंकि सुविधाओं सुविधाओं की जो लालसा है या सुविधाएं प्राप्त करने की जो इच्छा है वो भी लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर एकत्रित होने के लिए प्रेरित करती है। तो ये जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।